दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का golden pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान का रियल पेपर सॉल्व करेंगे और ये पेपर हमने लिया है उत्तर प्रदेश NMMS exam 2022 की परीक्षा से। इससे पहले हमने 2020, 2021 और 2023 के प्रश्न पत्र को सॉल्व करवा दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप सभी को बता दूं कि अब की बार जो है 2023-24 का जो प्रश्न पत्र होगा सेम इसी पैटर्न पर आधारित आएगा, तो लास्ट तक आप लोग जरूर देखिएगा। एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए शुरू करते हैं। तो सामाजिक विज्ञान के प्रश्न 126 नंबर क्वेश्चन से शुरू होते हैं। तो पहला प्रश्न 126 नंबर है, हेरोडोटस कौन था? इतिहासकार, वैज्ञानिक, डॉक्टर या फिर दार्शनिक? तो इसका बच्चों सही आंसर है इतिहासकार था। आप सभी लोग जो है अपने हिसाब से सही आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करें। लास्ट में आप सभी लोगों को बताना है कितने क्वेश्चन आपके इसमें से सही हुए हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन है, अशोक ने अधोलिखित किस शताब्दी में शासन किया था? चौथी शताब्दी ईसा पूर्व, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व, प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व या फिर द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व। तो इसमें आप ध्यान रखेंगे जो अशोक सम्राट अशोक का शासनकाल था वो 273 ईसा पूर्व से लेकर 232 ईसा पूर्व तक रहा था। तो इसका मतलब ये हुआ लगभग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का समय था जब सम्राट अशोक ने जो है शासन किया था। इन्होंने कलिंग युद्ध लड़ा था। इसके बारे में हमने कल के वीडियो में भी चर्चा की थी, तो अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख लें। 128 नंबर क्वेश्चन है, वाराणसी अधोलिखित किस महाजनपद की राजधानी है? तो आप सभी को पता है 16 महाजनपद जो है आपकी किताब में दिए गए हैं। 16 महाजनपद की राजधानी हमने ट्रिक के माध्यम से पढ़ाया हुआ है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लें, क्योंकि पिछली बार 2023 का जो एग्ज़ाम 13 नवंबर 2022 को हुआ था उसमें बच्चों दो महाजनपद से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे कि महाजनपदों या 16 महाजनपदों का उल्लेख कहाँ पर किया गया है, तो अंगुत्तर निकाय में किया गया। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। इसके अलावा ये क्वेश्चन पूछा गया था कि चंपा महाजनपद की राजधानी क्या थी। इसके अलावा देखो 2022 में ये प्रश्न पूछा गया कि वाराणसी किस महाजनपद की राजधानी थी, तो ये बच्चों है आपका काशी महाजनपद की राजधानी वाराणसी थी। तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही जवाब हो जाएगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको जरूर नोट डाउन कर लीजिए अपने कॉपी पर। 129 नंबर क्वेश्चन है, भारत में व्यापार करने हेतु सर्वप्रथम अधोलिखित में कौन आए? तो इस क्वेश्चन पर कल की वीडियो में भी डिस्कस किया गया था, ब्रिटिश, फ्रांसीसी, पुर्तगाली या फिर डच। तो सही आंसर बच्चों है पुर्तगाली सबसे पहले भारत में व्यापार करने आए थे। 130 नंबर क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना अधोलिखित में किसने की थी? स्वामी विवेकानंद, राजा राममोहन राय, दयानंद या फिर सतीश चंद्र। तो सही आंसर बच्चों है ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने की थी। अब कब की थी तो इसको ध्यान रखिएगा, 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। इसके अलावा स्वामी विवेकानंद ने क्या किया था तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। दयानंद सरस्वती की पुस्तक का क्या नाम है आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। 131 नंबर क्वेश्चन है, गुलाम वंश का अधोलिखित में संस्थापक कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ये मोहम्मद गौरी का सबसे चहेता दास था और इसी को जो है 1206 ईस्वी में कुतुब मोहम्मद गौरी ने अपना जो है उत्तराधिकारी नियुक्त किया था और इन्होंने गुलाम वंश की नींव डाली थी 1206 में। 1206 से लेकर 1210 तक ये जो है शासन करता है। इसके बाद इसकी मृत्यु हो जाती है चौगान खेलते हुए, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और कुतुबुद्दीन ऐबक को जो है लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है। अगर क्वेश्चन इस प्रकार से पूछे कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है तो वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को कहते हैं, लेकिन यहाँ पर वास्तविक शब्द नहीं जोड़ा गया है तो आपका राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक सौ बत्तीस नंबर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अधोलिखित में कहाँ है? दिल्ली, माउंट आबू, अजमेर या फिर भरतपुर। सही आंसर है थर्ड ऑप्शन, अजमेर में जो है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। और दिल्ली में बात करें तो निजामुद्दीन औलिया की दरगाह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तैंतीस नंबर, दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी परिवर्तित करने वाला शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेरशाह सूरी या बाबर। तो सही आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक की तीन योजनाएं थीं और तीनों योजनाएं फ्लॉप हो गई थी। इस क्वेश्चन पर कल के वीडियो में डिस्कस किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक सौ चौंतीस नंबर है, भारत छोड़ो आंदोलन अधोलिखित किस वर्ष आरंभ हुआ था? 1938, 48, 1942 या फिर 1944। तो सही आंसर बच्चों है 1942 ईस्वी में ये महात्मा गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। 135 नंबर क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा अधोलिखित में किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो सही आंसर बच्चों है महात्मा गांधी ने जो है 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन चलाया तो उसमें जो है करो या मरो का नारा दिया था। सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब है। 136 नंबर क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1524, 1525, 1526 या फिर 1527। तो पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य हुआ था, जिसमें बाबर की विजय हो गई थी और मुगल वंश की इन्होंने नींव डाली थी। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की नई शाखा महायान उद्भव अधोलिखित किस काल में हुआ? मौर्य काल, सातवाहन काल, कुषाण काल या फिर गुप्त काल। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ये कुषाण वंश में जो है बौद्ध धर्म की नई शाखा महायान का उदय होता है। ये क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो है कुषाण वंश के शासक थे कनिष्क। ध्यान रखेंगे, कनिष्क जो थे वो कुषाण वंश के शासक थे और इनके शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन होता है और उसी चतुर्थ बौद्ध संगीत में दो शाखाओं में बौद्ध धर्म बढ़ जाता है, हीनयान और महायान। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक सौ अड़तीस नंबर है, जी एम टी का पूरा नाम यानी इससे तात्पर्य क्या है? General meridian time, Greenwich mean time. तो सेकेंड ऑप्शन आपका सही जवाब है, Greenwich mean time. GMT का फुल फॉर्म होता है या तात्पर्य समझ लें। इसके बाद देखो एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, चंद्रमा के अध्ययन को कहा जाता है सेलेनोलॉजी, कॉस्मोलॉजी, आयरिडोलॉजी, प्लेन प्लेनेटोलॉजी। तो सही आंसर बच्चों है सेलेनोलॉजी कहा जाता है चंद्रमा के अध्ययन को। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब है। 140 नंबर क्वेश्चन बच्चों पूछा गया था कि क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? कनाडा, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका या फिर रूस। तो रूस जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है। और इसको याद करने की ट्रिक क्या है? रुक चीन अब आ भारत, इसको आप याद कर लेंगे, रुक चीन अब आ भारत, अब आ भारत। तो ऐसे आप इसको याद कर लेंगे। कैसे याद करेंगे? देखो, रू से रूस, का से कनाडा, ची से चीन से चीन, ठीक, आ से अमेरिका, बा से ब्राज़ील और भा से भारत से भारत। तो ऐसे आप इसको याद कर लेंगे। एक ट्रिक है, रुक चीन अब आ भारत। सही आंसर आपका चौथा ऑप्शन हो जाएगा। चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन वाला देश है भारत, पाकिस्तान, चीन या फिर बर्मा। तो चीन में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन होता है। थर्ड ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। 142 नंबर क्वेश्चन है, world wild life fund W W F की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ इकसठ या फिर उन्नीस सौ पैंसठ। तो सही आंसर है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में वर्ल्ड वाइल्ड फंड की स्थापना की गई थी। 143 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो बताइएगा कौन सा इसमें सही आंसर है, कौन सा सार्क का सदस्य नहीं है? भूटान, नेपाल, सिंगापुर या फिर मालदीव। तो आप सभी को पता है जो ये सार्क है, सार्क का जो मुख्यालय है वो काठमांडू में है, नेपाल की राजधानी। तो नेपाल तो हो ही जाएगा, भूटान मालदीव भी है, सिंगापुर जो है ये आपका सार्क का सदस्य नहीं है। सार्क में अभी तक कुल मिला के आठ सदस्य हैं, जिसमें जो है आपका भारत, पाकिस्तान, नेपाल, अफगानिस्तान, भूटान, मालदीव और श्रीलंका तथा बांग्लादेश शामिल हैं। इसको आप ध्यान रखेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चौवालीस नंबर, निम्नलिखित में देशों में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से देश में होता है? कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो सबसे ज़्यादा यूरेनियम का उत्पादन कनाडा में होता है। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित निम्न में से कौन सा है? तो केंद्र शासित प्रदेश बताना है सबसे बड़ा कौन सा है? चंडीगढ़, पांडिचेरी, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह या लक्षद्वीप। तो सही आंसर जो थर्ड ऑप्शन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह ये सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश होगा। पश्चिम बंगाल राज्य की सीमा कितने देशों से के संपर्क में आती है? एक, दो, तीन और चार। तो इसमें बच्चों तीन जो है देश हैं जिनके संपर्क में आती है। पश्चिम बंगाल की सीमा बांग्लादेश, नेपाल और भूटान तीन देशों से मिलती है। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, कौन से वन खारे पानी में जीवित रह सकते हैं? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, पर्वतीय वन या फिर मैंग्रोव वन। तो आप सभी ने मैंग्रोव वनों को देखा होगा, ये पानी में ही इनकी जड़ें होती हैं। फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और पिछले वर्ष जो है प्रश्न ये पूछा गया था कि मैंग्रोव वन में कौन सा वृक्ष आता है, तो उसमें सुंदरी वन था, ऑप्शन सही ऑप्शन। तो कहने तात्पर्य यह है कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनसे हर वर्ष प्रश्न आपके बनते हैं तो बनते हैं, तो इन टॉपिक को आप ज़रूर पढ़ें। मैंग्रोव वन के बारे में आप थोड़ा सा जानकारी अच्छे से ले लें। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, कौन से द्वीप समूह सुनामी 2004 से प्रभावित हुए थे? तो ये बच्चों अंडमान निकोबार द्वीप समूह थे, फर्स्ट ऑप्शन सही है। एक सौ उनचास नंबर है, वायुमंडल में कितने परसेंट ऑक्सीजन पाया जाता है? तो ऑक्सीजन की मात्रा आप सभी को पता है इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन होती है और अठहत्तर परसेंट की बात करेंगे तो ये आपकी नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। इसके अलावा जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है। एक सौ पचास नंबर क्वेश्चन है, नगर पालिका का मुखिया कौन होता है? प्रधानमंत्री। गलत जवाब है, प्रधानमंत्री भाई नगर पालिका क्यों का देश का प्रमुख होता है। सरपंच ये आपका ग्राम पंचायत का होता है। राज्यपाल तो अलग चीज़ है, तो राइट आंसर आपका मेयर हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। कभी-कभी ऑप्शन ऐसे दे देता है कि आप तुरंत ही उसको लगा देंगे। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा स्पीकर, राज्यसभा के अध्यक्ष, प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति। तो सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होती हैं उनका नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। फोर्थ ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन है, भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी को पता है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को भारत का संविधान अंगीकृत किया गया था, अपनाया गया था और तभी से भारत में संविधान दिवस के रूप में 26 नवंबर को मनाया जाता है। फोर्थ ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 1950 ईस्वी में योजना आयोग की स्थापना की गई थी और योजना आयोग को बदल करके अब नीति आयोग कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ चौवन नंबर, किस वर्ष बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई थी? 2000, 2002, 2007 या फिर 2010। तो सही आंसर है थर्ड ऑप्शन 2007 ईस्वी में ये जो है बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना हुई थी। 155 नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता का वर्णन है, अर्थात छुआछूत को ख़त्म करने की बात करी गई है? तो ये बच्चों है अनुच्छेद सत्रह। राइट आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास या बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास या छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। सही आंसर जो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास हो जाएगा। इसमें सेकेंड ऑप्शन आपका सही है। आंख मूंद के जो है क्वेश्चन लगाने वाला प्रश्न था। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन क्वेश्चन जो है कभी कभी पूछ लेता है। निम्न में से कौन मौलिक अधिकार श्रेणी में नहीं आता? तो मौलिक अधिकार कौन सा नहीं है? ये बच्चों आपका है संपत्ति का अधिकार। इसे जो है भारत के जो संविधान में चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसके तहत मूल अधिकार को हटा करके इसके, इसको एक संवैधानिक अधिकार का दर्जा दिया गया है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। बाकी ये आपके शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, सांस्कृतिक एवं शैक्षिक अधिकार, ये सभी मूल अधिकार के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा समता का अधिकार हो गया, स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो गया। तो छः मौलिक अधिकार आपको दिए गए हैं और ग्यारह मौलिक कर्तव्य आप सभी को दिए गए हैं। एक सौ अट्ठावन नंबर है, निम्न में से किसे निम्न सदन कहा जाता है? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा या फिर विधान परिषद। तो सही जवाब है राज्य, सॉरी, लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। जो निम्न सदन होता है वो लोकसभा कहलाता है और उच्च सदन कौन सा है? तो राज्यसभा होती है उच्च सदन। एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? दोहरी नागरिकता, एकल नागरिकता, एक और दो दोनों। तो इसमें बच्चों है भारत में प्रत्येक नागरिक को एकल नागरिकता, केवल एक ही नागरिकता प्राप्त है, वो चाहे किसी भी प्रदेश का हो, वो भारत का नागरिक होता है, केवल एक ही नागरिकता प्राप्त होती है। 160 नंबर क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है, अर्थात मौलिक अधिकारों का संरक्षण कौन प्रदान करता है, न्यायपालिका या कार्यकारिणी? तो इसमें जो सही आंसर है आपका फर्स्ट ऑप्शन, न्यायपालिका जो होती है ये मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब है। और ये बच्चों रहे आपके 2022 में आए हुए प्रश्न। 2023 में जो प्रश्न पत्र आया था उसको हमने पहले ही पढ़ा दिया है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। इससे पहले हमने विज्ञान का प्रश्न पत्र हल कराया और कल की वीडियो में हम गणित के प्रश्नों को सॉल्व करवा देंगे। तो आप सभी लोग बने रहें चैनल पर और एकदम फ्री तैयारी आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।